नमस्कार आप सभी को। बहुत ही स्वादिष्ट देसी स्टाइल में बनी हुई टमाटर, लहसुन, मिर्ची की चटनी है और ये अंगाकर रोटी है, इसकी भी पूरी विधि बता चुके हैं। ये छेने के कंडे की आग में हम इस टमाटर को भूनेंगे, जिसमें पहले ही रोटी बना के आपको बता चुके हैं। तो आज केवल हम भुनी हुई टमाटर की चटनी बनाना आपको दिखाएँगे। कई लोगों ने कहा कि किस तरह से आप टमाटर की चटनी बनाए हैं वो थोड़ा बताइए। तो ये देखिए, ये आग है कंडे का अंगार जो पूरी तरह गरम है, उसी में टमाटर, हरी मिर्च और लहसुन को अच्छी तरीके से भून लेंगे। लहसुन को भी छिलके सहित भूनना है। तो ये आग जो है अंगार, ये बुझा नहीं है, इसमें बहुत ही ददक है इतना कि इसमें टमाटर अच्छे तरीके से भून गई इस अंगार में। तो आप जितना भूनना चाहते हैं, पाँच छः चार, उस हिसाब से कर लीजिए। हम लोग दो लोगों को खाना था, इसलिए हमने दो के हिसाब से ही इसको चटनी को बनाए हैं। आप लोगों को दिखाने के लिए कि किस तरह से हम तो हमेशा ही बनाते हैं, पर आप लोगों को बताने के लिए कि ये अंगार में भुनी हुई टमाटर, लहसुन, मिर्ची की चटनी कितना टेस्टी लगता है। गांव देहात में इसी तरह से चटनी भूनकर बनाते थे। जब चूल्हे का ज़माना था, लकड़ी और कंडे की आग से बनाते थे, छेना, लकड़ी छेना से। तो ये गोरसी के आग में जिससे रोटी बन चुकी है पहले भी, और उसकी रेसिपी हमारे वीडियो में है, लॉन्ग वीडियो में, तो आप ज़रूर देखिए। तो फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। देखिए कितना अच्छे से भून चुका है। तो दो से तीन टमाटर अच्छे तरीके से भून के उसको छील लेना है। इस चटनी का स्वाद बहुत ही अच्छा रहता है, बहुत ही टेस्टी होता है। वैसे तो चूल्हे में, गैस चूल्हे में भी भून कर बना सकते हैं, परंतु कंडे की आग से भुनी हुई टमाटर की चटनी का स्वाद ही अलग होता है। अब शहरों में मुमकिन तो नहीं है, परंतु अगर किसी को मौका लगे तो इस तरह से चटनी बनाकर ज़रूर खाइए। ये चाहे आप रोटी में खाइए, चाहे बाटी रोटी में खाइए, चाहे अंगाकर रोटी में खाइए, पराठा में खाइए, ये आप पकौड़े में खाइए, सभी में ये चटनी का स्वाद बहुत अच्छा लगता है। दाल चावल में भी अच्छा लगता है। तो ये बहुत लाजवाब चटनी है। ऐसे चटनी खाने से मुंह का स्वाद भी बढ़ जाता है और हमेशा खाने का मन होता है। आप चाहे तो इसमें धनिया पत्ती भी डाल दीजिए।
चूँकि इसमें लहसुन भुनी हुई, दो लहसुन की कलियाँ, दो टमाटर, दो हरी मिर्च और स्वादानुसार चुटकी भर नमक है। इन सबसे मिक्स करके टमाटर की चटनी बनी है। तो बाटी रोटी में खा, खाए हैं हम। और ये अंगाकर रोटी है। Thank you so much आप सभी। भी।